एक बार की बात है, एक बहुत बड़ी आर्ट गैलरी ने कॉंटेस्ट टिकलेर किया। उसमें उन्होंने अनाउंस किया कि जो भी पेंटर पीस को डिपिक करने वाली वर्ल्ड की सबसे अच्छी पेंटिंग बनाएगा, उसको दस मिलियन डॉलर का इनाम मिलेगा। पूरी दुनिया में फैल गईए और पूरी दुनिया से हजारों पेंटर ने अपनी अपनी patient भेजी उस contest में participate करने के लिए। उन उन पेंटिंग में से जो इस contest के judges थे, उन्होंने फाइनली एक एग्स जिपिशन लगए। जिसके पीछे कुछ पहाड़ थे, उसके ओपर बर्व चमी हुई थी और पीछे से सन्राइज हो रहा हुआ। यानि कि सारी ही पेंटिंग्स ऐसी जिसको देख करके ही मन शान्त हो जाए। लेकिन जैसे ही वो पर्दा हटा और सामने से सब ने उस पेंटिंग को देखा तो सब हैरान रह गए। सब एक दूसरे की शकल देखने लगे। किसी को कुछ समय नहीं आ रहा था कि एक्चुल में हो क्या रहा है। क्योंकि वो पेंटिंग जो वहाँ पर दिख रही थी वो दूर दूर तक शान्ती को डिपिक्ट नहीं कर रही थी। तो सब को लगा कि शायद उस आर्ट गैलरी से कोई गलती हुए या जजिस से कोई गलती हुए और किसी गलत पेंटिंग को वहाँ पे रख दिया है। तो कुछ पेंटर्स एक साथ गए, जा करके उस आर्ट गैलरी के उनर से मिले और जा करके उससे पूछा, कि क्या ये कोई गलती है, गलती से कहीं कोई गलत मेंटिंग तो आपने वहाँ पे नहीं रख दी है तो आर्ट गैलरी वाला थोड़ा सा मुस्कुराया और बोला नहीं ये पेंटिंग बिल्कुल ठीक है जजिस ने इसी पेंटिंग को से लग किया जवाब सुन करके गुसे से भर गए और सबने मिल करके रिवोल्ट कर दिया और ये देख करके सारे मीडिया वाले अपनी अपनी जगे से खड़े हुए और भागते हुए गए उस आर्ट गैलरी के ओनर के पास में और अपने माइक सुनके मूँ के आगे कर दिया तो अगेन वो आर्ट गैलरी का जो ओनर था वो हलका सा मुस्कराया और उसने कहा कि मुझे कुछ बोलने से पहले एक बार इस पेंटिंग को आप लोग ध्यान से देखिए थोड़ा पास से देखिए शायद आपको कुछ ऐसा नज़र आए जो दूर से नज़र नहीं आ रहा है कि इस पेंटिंग में आंधी है तुफान है चारों तरफ सब कुछ तहस नहस हो रहा है आस्मान में बिजली कड़क रही है काले बादल है ये सब तो आपने देख लिया लेकिन एक चीज नहीं देखिए कि इस पेंटिंग में एक घर भी है उस घर में एक चोटी सी खिड़की है जहां पर एक आदमी खड़ा हुआ है ध्यान से जा करके देखिए वो जो आदमी खड़ा हुआ है और बाहर देख रहा है उस घर से उसके चेहरे पर कोई डर नहीं है बलकि एक हलकी सी मुस्कान है एक ठहराव है एक सुकून है और यही है शांती का असली मतलब यानि कि शांती का मतलब यह नहीं है कि हमारे बाहर सब कुछ शांत है और फिर हम शांत है क्योंकि वो टेंप्ररी है असली शांती का मतलब यह है कि हमारे बाहर चाहे जो कुछ भी हो रहा हो हम अंदर से पूरी तरह से शान्त है हमारा मन शान्त है क्योंकि जिसका मन शान्त नहीं है उसको चाहे आप कितनी भी सुन्दर से सुन्दर जगे पर ले जा करके बिठा दो वो वहाँ पर भी जा करके दुखी ही रहेगा लेकिन दूसरी तरफ से जिसका मन शान्त है उसके बाहर चाहे कुछ भी हो रहा हो चाहे मौसम कैसा भी हो चाहे उसके आस पास में सब कुछ तहस नहस हो रहा हो तुफान हो लेकिन वो अंदर से बिलकुल शान्त रहेगा और यही है शान्ती का असली मतलब